निरंतर स्मृति पटल में रखना है। जिनके पास ऑप्शन होते हैं वे जिंदगी में कभी सक्सेस नहीं होते हैं। उनका डिस्ट्रैक्शन और डाइवर्शन होना ही होना है। और जिनके जीवन में ऑप्शन नहीं होते उन्हें कोई भी फेल नहीं कर सकता है। Rathnemi, Rajul और अरिष्टनेमी, ये ट्रिएंगल है ना, त्रिकोणी चलता है ना आपके यहाँ भी। सारी तुम्हारी जितनी भी फिल्में बनती है, पिक्चर बनती है, सारी ट्रिएंगल की होती है। ये वो और वो, यहाँ भी वो ट्रिएंगल है। Rajul है, अरिष्टनेमी है और Rathnemi है, ये त्रिकोण है। Rajul और अरिष्टनेमी का रिलेशन एक जन्म का नहीं है। जब से अरिष्टनेमी की आत्मा ने समकित प्राप्त करी उस समय से Rajul उनके साथ है, चाहे वो मनुष्य लोक में रहे चाहे देवलोक में रहे। ये आठ जन्मों की यात्रा है। उस समय भी Rajul उस जीवन में भी उनके साथ रही जिस समय अरिष्टनेमी की चेतना ने तीर्थंकर नाम कर्म का उपार्जन किया। ये एक जन्म का अनुबंध नहीं है, ये कॉन्शियस माइंड का विषय नहीं है, ये बुद्धि का विषय नहीं है। और जो रिश्तों को बुद्धि से जीते हैं वे बुद्धू होते हैं। रिश्ते केवल श्रद्धा से जिए जाते हैं, बुद्धि से नहीं जिए जाते हैं। और जिन्होंने जिन्होंने रिश्तों को बुद्धि से जीने का प्रयास किया वो मेंटल हॉस्पिटल में चले गए। और जिन्होंने रिश्तों को श्रद्धा से जिया वे सेटल हो गए जिंदगी में। इनका रिश्ता जन्म जन्म का है। और अरिष्टनेमी Rajul के साथ विवाह करने के लिए चल पड़े। बारात है और रास्ते में बारातियों के लिए बनने के लिए, भोजन के लिए बने हुए पशुओं के बाड़े, उनका क्रंदन, उनका रुदन, उनका बिलखना सुना। जो किसी का क्रंदन सुन सकता है वही भगवान हो सकता है। जिसको किसी का क्रंदन सुना ही नहीं देता वो शैतानी होता है, भगवान कभी हो नहीं सकता है। और वो क्रंदन, वो क्रंदन सुना है। और सवाल आया मन में कि जब खुशी के गीत गाए जा रहे हैं जब चारों ओर मस्ती का माहौल है तो ये क्रंदन क्यों कर रहे हैं? ये सवाल आपके मन में उभरना चाहिए। ये सवाल जिसको भी इंसान बनने की तमन्ना है उसके हर मन में जन्मना चाहिए कि खुशी के माहौल में क्रंदन क्यों? और जब जवाब मिला, एक खुशी के निमित्त भी तुम ही हो और क्रंदन भी तुम्हारे ही कारण से है। तुम्हारे खुशी के लिए ये तड़प रहे हैं, तुम्हारे बरातियों के लिए इनकी जान लेकर के इनको परोसा जाएगा। ये जैसे पता चला है, एक पल के लिए अरिष्टनेमि को Rajul याद आई कि रिश्ता एक जन्म का नहीं था। और अंतर मन में Rajul को एक संदेश दिया, नहीं है हमारी राह किसी को दुखी करने की, नहीं हमारी राह किसी को दुखी करने की। किसी को दुखी कर करके मैं तेरे पास आऊंगा तो तुझे भी सुखी नहीं कर पाऊंगा। किसी को दुखी करके तेरे पास आऊंगा तो तुझे भी सुखी नहीं कर पाऊंगा। ये दुख का रास्ता है, आमंत्रण है तुझे। एक ऐसा रास्ता बनाए कि जो सर्व कल्याणकारी और सर्व सुखदाई हो। मैं चला हूं उस राह की खोज में, मैं चला हूं उस राह की खोज में जो देगी दुनिया के हर प्राणी को केवल सुख, शांति और आनंद ही। जब तक मुझे वो राह मिलती नहीं, जब तक मुझे वो राह मिलती नहीं, तब तक इंतजार करना है, तब तक इंतजार करना है। जिस पल मुझे राह मिल जाएगी, जिस पल मुझे राह मिल जाएगी, उस राह से तू भी आ जाना है। और अरिष्टनेमि दीक्षित हो गए, संयम के मार्ग पर चल पड़े। जो बराती थे, बराती में श्री कृष्ण वासुदेव भी थे। और श्री कृष्ण वासुदेव तो एक गजब के महापुरुष हैं, जिसके शादी के लिए सारे प्रयास किए।
वही जिस समय संयम के मार्ग पर चलने लगा है, भाई है, जाना था शादी के लिए, सारी तैयारी उसके लिए थी, और जैसे संयम के मार्ग पर चलने लगा तो वासुदेव ने उसको रोका नहीं। इच्छ्य मनोरहम तुर्यम पाउसु तम दमे सरा, जो तुम्हारा मनोरथ है, जो तुम्हारा अभिष्ट है, उसको तुम शीघ्र प्राप्त करो। नाने न दंसने न चरित्र न वड्ढमानो भवाइय, ज्ञान दर्शन और चरित्र से निरंतर वर्धमान होते रहना। तुम ये बलदेव ने भी कहा, ये श्री कृष्ण ने भी कहा, सभी ने बधाई दी। लेकिन इन बधाइयों के बीच Rajul की हालत तो जैसे उसको पता पड़ता है वो तो गिर गई, मूर्छित हो गई, सारे शरीर की कांति समाप्त हो गई। सोय मणि पपाई, निराशा निरांदा, उसका आनंद चला गया। लेकिन अंतर में कई अनुभूति भी थी, अंतर में कई विश्वास भी था। Rathnemi अरिष्ट नेमि का भाई Rajul के पास पहुंचता है, चक्कर चलाता है आपकी भाषा में, प्रपोजल देता है, बार बार जाता है। सिंपैथी, एम्पैथी, ये रास्ते होते हैं। मैं कई बार कई बहनों को कहता हूँ जो बहुत दुखी होती है, उनको कहता हूँ मैं, संभल करके रहना है, तुम्हारा दुखी चेहरा देख करके तुमको सहन पर सहानुभूति कोई बताएगा और वहीं से तुम्हारे पांव फिसलने शुरू हो जाएंगे। दुखी व्यक्ति को सहानुभूति बताने वालों से बच करके रहना चाहिए कि सहानुभूति के ओट में क्या चोट कर जाएंगे वो पता भी नहीं चलेगा। Rathnemi पहुंचा है, मनवार करता है, प्यार करता है, बार बार कहता है, लेकिन Rajul के नजर में तो केवल एक ही समाया हुआ है, उसे तो और कोई ना देखना पसंद है, ना सुनना पसंद है। वो तो केवल इंतजार कर रही है, कब मेरे प्रभु मुझे राह देते हैं और मैं उस राह पर चल पड़ती हूं। इंतजार है केवल उस पल का कि मेरे प्रभु मुझे राह देंगे, और कोई चाहत नहीं उस राह के अलावा। कौन कहता है कि तुमने मुझे ठुकराया है? ये Rathnemi पागल है जो समझता है कि मैं ठुकराई गई हूं। कौन कहता है कि तुमने मुझे ठुकराया? ये Rathnemi पागल है कि जो मुझे समझता है कि मैं ठुकराई हुई हूं। ठुकराने से ठुकराए जाओ, वो मैं Rajul नहीं हूं। ठुकराने से ठुकरा जाऊं, वो मैं Rajul नहीं हूं। तुम्हें मेरी राह न मिली आने की, पर तुम्हारे पास आने की राह तो मुझे मिल ही जाएगी। तुम्हारे पास आने की राह तो मुझे मिल ही जाएगी। चाहत और कुछ नहीं तन में, चाहत और कुछ नहीं मन में, अरमान बस एक ही है, खोज रही वो राह जो तुम्हारे पास मुझे ले आए। अभी तो तुम ही चल रहे हो, अभी तो तुम ही चल रहे हो, तुम तो रोज नई राहों पर चलते हो। तुम एक बार मंजिल पर पहुंच जाओ, तुम एक बार मंजिल पर पहुंच जाओ, तो मंजिल की राह खोजो, राही की क्या राह खोजो। मंजिल की राह खोजो, राही की क्या राह खोजो। अभी तो तुम राहगीर बन करके चल रहे हो, अभी तो तुम राहगीर बन करके चल रहे हो। जिस पल तुम रहबर बन जाओगे, जिस पल तुम रहबर बन जाओगे, मैं तुम्हारी राह पर चली आऊंगी। और निरंतर अरिष्टनेमि के साथ बात करती है। उसका डायलॉग, उसका संवाद केवल अरिष्टनेमि के साथ चलता है। और जिसके साथ जिसका दिल जुड़ा हुआ रहता है, उसी के साथ उसका संवाद चलता है। बहुत सारी बातें और Rathnemi उससे बात करता है और Rajul अरिष्टनेमि से बात करती है।
Rathnemi सोचता है कि आज नहीं कल, कल नहीं परसों, परसों नहीं तरसों, तरसों नहीं चरसों, कभी तो मानेगी, कभी तो मानेगी, कभी तो मानेगी। जिद्दी है, छोड़ता नहीं है। Rajul भी जिद्दी है और Rathnemi भी जिद्दी है, दोनों ही जिद्दी है। और एक दिन Rathnemi ने Rajul के मुंह से सुना है। इतने दिन तक केवल Rajul सुनती थी, बोलती ही नहीं थी, ये आता बोलता चला जाता है। पहली बार Rajul ने कहा कुछ गिफ्ट तो दे। और आपको ही पता है, कोई लड़की किसी लड़के से गिफ्ट मांगे तो समझ जाता कि लिफ्ट पक्की मिल गई। हम बस वो गिफ्ट के पीछे लिफ्ट का गणित पक्का रहता है। Rajul को लगा रास्ता खुल, Rathnemi को लगा रास्ता खुल गया, गया। गोकुल है और गोकुल में सबसे बड़ी गिफ्ट कोई है तो गोरस। ऐसा गोरस बनाया, ऐसा गोरस बनाया, ऐसा गोरस बनाया कि बनाते बनाते उसी का मन ललचा गया। और बिल्कुल स्वर्ण पात्र में गोरस लेकर के Rajul के पास पहुंचा, बिल्कुल घुटने टेक करके कहा ले ले गिफ्ट। Rajul ने गिफ्ट ले ली। Rathnemi खुश, गिफ्ट मांगी, गिफ्ट स्वीकार कर ली, अब तो कमिटमेंट पक्की हो गई। लेकिन Rajul को कौन जान पाया है? Rajul ने उसको पिया और उसको पीता हुआ देख करके Rathnemi तो बाग बाग हो गया है। लेकिन जैसे ही बाग बाग हुआ है, Rajul ने एक छोटा सा प्रयोग किया और उसी के सामने दूध की उल्टी कर दी उसी स्वर्ण थाल में। और स्वर्ण थाल में जब उल्टी करते हुए देखा तो, और फिर वही स्वर्ण का थाल बर्तन Rathnemi को रिटर्न गिफ्ट के रूप में दिया। बोले तूने दी हुई गिफ्ट मैंने पी ली, अब मैंने दी हुई गिफ्ट तू पी ले। Rathnemi देखे Rajul की तरफ, ये रिटर्न गिफ्ट।
देना कभी किसी को ऐसी रिटर्न गिफ्ट। यस, फिर कहता हूं तुमसे, एक कहानी सुनाओ अपनी बेटियों को कि Rajul बनकर के जिए। जब उनको कोई गिफ्ट दे तो उस गिफ्ट का जवाब ऐसा ही रिटर्न गिफ्ट दे कि सामने वाला वापस कभी गिफ्ट देने का सोच ही नहीं सके। मैं इसलिए कह रहा हूं कि मुझे पता है तुम्हारे बेटियों को मिली हुई गिफ्टों से बाहर निकालना कितनी बड़ी ट्रेजेडी होती है। सिखाओ अपनी बेटियों को Rajul का कैरेक्टर कि जब तुम्हें कोई Rathnemi गिफ्ट दे तो गिफ्ट का रिटर्न गिफ्ट ऐसे देना। Rathnemi का चेहरा देख करके Rajul ने कहा, जब तो ये नहीं पी सकता तो तू मुझे कैसे ले सकता है? तेरी भाषा में तो मैं भी तो अरिष्ट नेमि के द्वारा वमन की हुई हूं ना, तो ये वमन नहीं पी सकता तो मुझे कैसे पी सकता है तो। और सेकंड डे अरिष्ट नेमि को केवल ज्ञान हो गया, और केवल ज्ञान हो गया तो Rajul अपने सखियों साथी सहेलियों के साथ चल पड़ी उस राह पर जिस राह पर अरिष्ट नेमि ने उसको बुलाया था। दीक्षा हो गई। अरिष्ट नेमि को पता चला कि Rajul ने तो दीक्षा ले ली, अब तो मिलने की कोई संभावना। लेकिन Rathnemi Rajul के पीछे पागल था। बोले उसने दीक्षा ले ली, मैं भी दीक्षा ले लेता हूँ, माथे को तान नहीं। हाँ, एक प्रेम की कसौटियां यही होती है। कसौटी पर जो कस जाए वो प्रेम तुम्हें भगवान बनाता है। जो कसौटी पर कसा ना जाए वो प्रेम तुम्हें कसते ही चले जाता है। Rathnemi Rajul के पीछे दीक्षा ले लेता है और अरिष्ट नेमि उसको दीक्षा दे देते हैं। ध्यान में रखना, अरिष्ट नेमि जानते हैं कि Rathnemi के मन में क्या है, केवल ज्ञानी हो। ये मत सोचना कि उनको पता नहीं कि Rathnemi के मन में क्या खेल चल रहा है, वो खेल उनसे अनजाना नहीं है, लेकिन फिर भी वो दीक्षा देते हैं उसको। और दीक्षा देने के बाद Rathnemi दीक्षा तो लेता है, लेकिन देखता Rajul को ही, और Rajul से आज नहीं कल, कल नहीं परसों, जिद्दी है ना, एक नंबर का जिद्दी है।
Rajul देखती है अरिष्ट नेमी को, Rathnemi देखता है Rajul को। वो करती है अरिष्ट नेमी की आराधना, ये करता है Rajul की आराधना। और अरिष्ट नेमी जानते, महत्वपूर्ण बात को मत भूलना है, इस सारे खेल को अरिष्ट नेमी जानते हैं, लेकिन कभी Rathnemi को बुलाकर उन्होंने कहा नहीं कि पागलपन छोड़ दे, तेरे पागलपन काम का नहीं, कभी नहीं कहा, कि उनको पता था इसका अरिष्ट नेमी Rajul ही बनेगी। और एक दिन Rathnemi गुफा में ध्यान कर रहा है। अब किसका ध्यान कर रहा है ये मत पूछो, बस वो ध्यान कर रहा है, मस्ती में ध्यान कर रहा है। अब उसको तो दूसरा कोई दिखना ही नहीं ना, कितना ही कोशिश करे, आखिर अंदर में जो बैठा रहता है ना वही आंख बंद करके दिखेगा। आंख खोल के तो, तो कुछ भी दिख सकता है, लेकिन बंद आंख से तो वही नजर आएगा जो तुम्हारे अंदर में बैठा हुआ है। अब वो गुफा में है, ध्यान कर रहा है, बड़े बड़े सपने देख रहा है, अच्छे अच्छे सपने देख रहा है। सपने दूसरे कौन से देखने हैं उसने? एक ही सपना उसके पास। आपके पास कितने सपने हैं? मत बोलना। उधर Rajul परमात्मा का देशना सुन करके लौट रही थी अपने साधियों के साथ। रास्ते में बारिश आ गई, बारिश आ गई, जोर से बारिश, तूफान बारिश, अचानक बारिश। तो बारिश आ गई तो कोई इस गुफा में, कोई उस गुफा में, कोई उस गुफा में, कोई उस गुफा में, कोई उस गुफा में, सारी दौड़ी, कौन किसको देखे उस समय में। और Rajul उसी गुफा में पहुंची जिसमें Rathnemi ध्यान कर रहा था। और बाहर से आई तो अंदर कुछ दिखे नहीं, लेकिन अंदर बैठा हुआ को Rajul दिख रही है। उसको लगा मेरा ध्यान तो सिद्ध हो गया, आ गई। और आने के बाद उसको पता ही नहीं Rathnemi वहां पर है। तो उसने अपने गिले कपड़े सुखाने के लिए उतारे और फिर तो Rathnemi का जो इतना सब्र कर करके रोका हुआ था, बांध टूट गया। जब Rajul को देखा, आ गई वहां, और फिर दिया आमंत्रण, आया नहीं पड़ा तुझे, आ ही गई हो, मैं तुझे कोई पीड़ा नहीं दूंगा। एक बार हम जीवन जी लेते हैं और फिर परमात्मा के मार्ग पर चल पड़ते हैं। जैसे Rathnemi की प्रार्थना सुनी, Rajul को लगा ये तो पुराना ही है, ये कोई नया खिलाड़ी नहीं है, ये पुराना मरीज है। और फिर वो निश्चिंत हो गई, असंबंध तो उसके मन में कोई भ्रांति नहीं, उसके मन में कोई डर नहीं रहा। पहले तो थोड़ा आवाज़ सुन करके, लेकिन जैसे ही आवाज़ सुनी कि लगा कि यही Rathnemi है। और उसके बाद Rajul ने अगमकार तो कहते सुभाषित सुनाए, संजय सुभाषियम अंकुशे न जहां नागो धम्मे संपड़ि वायु। अब इसको तुम सुभाषित कह सकते हो तो कह लो, लेकिन सुभाषित का मीनिंग इतना नहीं होता कि जो तुमको सुनने को अच्छा लगे। सुभाषित का एक ही मीनिंग होता है जो तुमको अच्छा बनाए, सुनने में अच्छा लगे, वो सुभाषित होगा या दुभाषित होगा, डाउटफुल है। लेकिन जो वचन तुम्हें श्रेष्ठतम बनाए वो सुभाषित ही होता है। और Rajul उसको कहती है, धिक्कार है तेरे जिंदगी को, तेरे जीने से तेरी मौत बेहतर है, मर जा तू। एक बार जिसको छोड़ा है उसको पुनः वमन करता है। वो सर्प में दो कुल होते हैं, गंधन कुल और अगंधन कुल। गंधन कुल का सर्प डसने के बाद जब मांत्रिक बुलाता है और जहर चूसने के लिए कहता तो चूस लेता है, लेकिन दूसरे कुल का जो सर्प होता है उसको कहा जाता है कि जहर चूस ले, नहीं तो आग में जल करके भस्म हो जाए। वो आग में कूद जाता है, जहर नहीं चूसता है। बोले श्रेष्ठतम कुल में जन्म लेकर के तू अपना वमन किया वहां जहर वापस चूसता है, धिक्कार तुझे। निरतो तेजसो का में जोतम जीवीय कारण वंतम इच्छे से आयु संयम ते मरणम भवे, तेरा मरण बढ़िया है। तो तो केवल चरवा है, तो गांव का मालिक नहीं है, चरवा है, तो भंडवाल है, तो कांच का टुकड़ा है। प्रभु के पास दीक्षा लेकर के भी तेरा संयम डायमंड नहीं बना, कांच का टुकड़ा है। जब Rathnemi ने सुना, आपने ही जिसका वो ध्यान कर रहा था उसके मुंह से सुना है, तो सारा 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 जहर उतर गया, सारा उन्माद उतर गया। और ऐसा उन्माद उतरा, ऐसा उन्माद उतरा कि Rathnemi को केवल ज्ञान हो गया। जिंदगी में बन सको तो कभी ऐसा जीवन जीने का सोचो।